कहते हैं कि राजनीति संभावनाओं का खेल है और संभावनाओं के तहत कब क्या बदलाव हो जाए ये कोई नहीं जानता। और इन दिनों खासकर RJD में बदलाव को लेकर चर्चाएं तेज है। दरअसल जब भी राजनीति की बात आती है तो परिवारवाद, जातिवाद ये शब्द इर्द गिर्द घूमते ही हैं। अब ऐसे में जिस तरीके से पोस्टर वॉर से लेकर मंच पर खुद तेज प्रताप यादव के तल्ख तेवर देखने को मिले, अब ऐसे में RJD में एक बदलाव को का संकेत मिलने लगा है। दरअसल भले ही मजबूत विपक्ष होने के नाते इनकी तरफ से लगातार दावे किए जाते हैं कि bihar में सत्ता परिवर्तित होगी, सरकार गिरेगी, लेकिन जब अपना ही आधार मजबूत ना हो तो ये बातें निराधार हो जाती है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, तो पिछले कुछ दिनों से जो तस्वीरें सामने आ रही है RJD से, हालांकि क्यों अगर हम तेज प्रताप यादव की बात करें तो बौखलाहट में उन्होंने कई तरह की बातें कही, गुस्से में आकर आ, अपने नए पेज पर खुलकर उन्होंने लाइव आकर कई तरह की बातें सामने आकर स्पष्ट तौर पर रखी है। लेकिन इससे बातें तो स्पष्ट हो ही रही है कि कहीं ना कहीं अंदर खाने नाराजगी जरूर है। अब सवाल ये उठता है कि तेजस्वी यादव जब भागे भागे यहाँ patna पहुंचे हैं तो क्या वो डैमेज कंट्रोल कर पाएंगे, क्योंकि इससे पहले जब Jagdanand Singh के इस्तीफे की खबर सामने आई थी तो उस दौरान ये बातें भी स्पष्ट तौर पर सामने आ चुकी थी कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के इमोशनल होने के बाद Jagdanand Singh ने अपने पद से इस्तीफा नहीं दिया। हालांकि इन तमाम बातों से RJD ने लगातार आ, अपना मुंह फेरा ही है, उन्होंने सिरे से इन बातों को खारिज किया है, लेकिन जो तस्वीरें सामने आती हैं वो सब कुछ बयां कर जाती है। अब ऐसे में अगर हाल की ही तस्वीरों को याद करें तो जिस तरीके से अगर क्रमबद्ध तरीके से आप तस्वीरों को याद करते हैं तो सबसे पहले RJD के बाहर एक ऐसा पोस्टर लगाया गया जिसमें कि तेजस्वी यादव नदारद थे, वहां पर तेजस्वी यादव की तस्वीर नहीं थी। छात्र राजद नेता की बैठक बुलाई गई, तेज प्रताप यादव ने उस बैठक की अध्यक्षता की। उस पोस्टर को लेकर सियासत गर्मा उठी क्योंकि उसमें तेजस्वी यादव नहीं थे, पूरा लालू परिवार था। राजद सुप्रीमो की बात करें, राबड़ी देवी की बात करें या फिर हम तेज प्रताप यादव की बात करें, और एक छात्र राजद नेता आकाश यादव भी उस तस्वीर में मौजूद थे, लेकिन तेजस्वी यादव नहीं थे। अब ऐसे में इन बातों को लेकर जाहिर सी बात है सियासी गलियारों में चर्चाएं तो तेज हो ही गई। इसके अलावा जब यहां भी बात नहीं बनी तो जब मंच पर तेज प्रताप यादव पहुंचते हैं तो मंच पर की तरफ से कई तरह की ऐसी बातें कही गई, कुछ अमर्यादित भाषाओं का प्रयोग किया गया। Jagdanand Singh को लेकर उन्होंने खुलेआम ये ऐलान किया कि हिटलर शाही उनकी नहीं चलेगी, जिस तरीके से वो हिटलरगिरी दिखाते हैं ये बिल्कुल ठीक नहीं। अमर्यादित भाषाओं के प्रयोग के बाद भी अगर अगले सुबह की बात करें तो एक और नया पोस्टर RJD कार्यालय के बाहर लगता है जिसमें तेज प्रताप यादव नहीं होते। अब आप क्रमबद्ध तरीके से उन तस्वीरों को याद कर जोड़कर ये समझ सकते हैं कि किस प्रकार RJD में सब कुछ ठीक नहीं, नाराजगी चल रही है, इन बातों को आधार मिलता है। अब ऐसे में ये पूरी तस्वीर तो हमने देखी, लेकिन अब तेजस्वी यादव दिल्ली से patna पहुंच चुके हैं। उन्होंने कल खुद हमारे संवाददाता से बात करते हुए इस बात का ऐलान किया कि आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से वो सारी बातों को स्पष्ट करेंगे। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की सिखाई गई बातों के द्वारा वो Jagdanand Singh को पार्टी में बनाए रखेंगे, क्योंकि पिछले कई दिनों से Jagdanand Singh दफ्तर नहीं आ रहे। हालांकि उनका कहना है कि वो वहीं पर बैठकर पार्टी में जो कुछ भी हो रहा है उसकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं कैम सीसीटीवी कैमरेज के सहारे। लेकिन सवाल तो उठेंगे ही, क्योंकि जिस तरीके से तेज प्रताप यादव ने अमर्यादित भाषाओं का प्रयोग किया, Jagdanand Singh के खिलाफ उनके बोल बिगड़े हुए से दिखाई दिए। अब ऐसे में ये बात तो स्पष्ट हो रही है कि कहीं ना कहीं नाराजगी तो है ही, भले ही इसे छिपाने की कोशिश उनकी तरफ से की जा रही हो, लेकिन अब जब तेजस्वी यादव के अचानक patna आने की बात सामने आई है और खुद उन्होंने कहा है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से मैं सारी बातों को स्पष्ट करूंगा, तो अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या वाकई तेजस्वी यादव डैमेज कंट्रोल कर पाते हैं या नहीं, क्योंकि जिस तरीके से RJD के भीतर खाने अंदरूनी नाराजगी तमाम नेताओं की तरफ से जाहिर की जा रही है। इससे पहले भी RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने अपने बड़े बेटे तेज प्रताप यादव को लेकर कई तरह की बातें कही थी, उन्हें समझाने बुझाने की कोशिश की थी, उन्हें माफी मांगने तक की बात कही थी। लेकिन अब देखना होगा कि क्या RJD सुप्रीमो और तेजस्वी यादव, जो तेज प्रताप यादव के छोटे भाई हैं, यानी कि क्या अर्जुन अपने कृष्ण को समझा पाते हैं या नहीं, क्या Jagdanand Singh को पार्टी में बरकरार रखने की ये जो पहल, ये जो तैयारी उनकी तरफ से की जा रही है, ये प्रयास सफल हो पाते हैं या नहीं। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।